Hello everyone, welcome back to Ankita biology. आज Ankita Biology जो वीडियो लेकर आया है आप लोगों के लिए वो बेसिकली होगा Protein सीरीज का ही सबसे छोटा टॉपिक, बट थोड़ा सा टिपिकल टॉपिक होता है जो कि हमें ऐसा लगता है हमें समझ में आ गया लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं डाउट रह जाते हैं। तो वही टॉपिक है, वो है motif and domain. क्या स्टडी करने वाले हैं बेसिकली आज हम? मोटिव्स और domain. Domain क्या होते हैं और मोटिव क्या होते हैं, ठीक है। बहुत ही छोटा टॉपिक है बट कहीं ना कहीं डाउट रह जाएंगे। हम स्टेप बाय स्टेप स्टडी करेंगे। अभी तक आपने बहुत सी बार ये टॉपिक पढ़ चुका होगा, पढ़ चुके होंगे, बट जहां पर भी आज के वीडियो को आप एंड तक देखिए, जो भी आपके छोटे-छोटे डाउट्स हैं वो इस वीडियो को देखने के बाद श्योरली क्लियर हो जाएंगे। लेकिन यदि फिर भी कहीं डाउट रह जाता है, यदि आपको ऐसा लगता है नहीं मैम हमें ये पार्ट समझ में नहीं आ रहा है, मोटिव्स क्या होते हैं, डोमेन्स क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है, तो आप बिल्कुल कमेंट कीजिए वापस से। मैं पूरी कोशिश करूँगी कि उसको ईजीली आपके कमेंट को सॉल्व कर सकूँ जल्दी से जल्दी। यदि फिर भी कमेंट नहीं करना है, पर्सनल मेल आईडी पे मेल कर सकते हैं आप मुझे, ताकि मैं ईजीली उस कमेंट को सॉल्व कर सकूँ। लेकिन टॉपिक को हमें क्लियर करना है, ठीक है। डाउट नहीं रखना है कि मोटिव्स क्या होते हैं, डोमेन्स क्या होते हैं, ठीक है। एक बात और, जिन्होंने भी अभी तक ये वीडियो सब, ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पहले वो जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक ये चैनल पहुंच पाए, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक पहुंचेगा तो ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स दिए गए टॉपिक्स को स्टडी कर पाएंगे, उनके लिए एक हेल्प हो जाएगी। तो प्लीज़ सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कर दीजिए। चलिए एक बात और, मैंने लास्ट वीडियो में भी आपको कहा था कि हम इम्यूनोलॉजी की सीरीज़ भी लॉन्च करने वाले हैं, उसको भी रिलीज़ करेंगे जो Protein के साथ ही चलेगी। Protein की सीरीज़ जो रिमेनिंग टॉपिक्स आपके बचे हुए हैं, मायोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन, उसका ग्राफ कर्व कैसे बनेगा, वो सब भी हम स्टडी करेंगे। और आपके इम्यूनोलॉजी की सीरीज़ भी साथ में चलेगी जिसमें इम्यूनोलॉजी हम स्टार्ट कर देंगे। ये इसलिए किया जा रहा है कि ताकि आपके एग्जाम तक आपको ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक कवर हो जाए, क्योंकि हमें protein, immunology, development biology, ecology सब कवर करना है, तो उसके टारगेट के हिसाब से ही हम चलेंगे। लास्ट सेल सिग्नलिंग मैं ऑलरेडी आपको दे चुकी हूँ। उस सेल सिग्नलिंग में जो टॉपिक्स आपको लगता है कि नहीं मैम ये टॉपिक स्टडी नहीं हुआ है, हमें और स्टडी करना है, या ये टॉपिक्स हमारा बच रहा है, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछिए। यदि आप बताएंगे कि हाँ ये टॉपिक मेरा बच रहा है या ये टॉपिक रह गया है इस सिस्टम में, इस पार्ट में, तो बिल्कुल मैं पूरी कोशिश करूंगी कि उस टॉपिक पे जल्दी से जल्दी वीडियो अपलोड कर दी जाए ताकि आपकी वो पार्ट कंप्लीट हो सके, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। मोटिव्स एंड डोमेन्स क्या होते हैं? मोटिव हमने बहुत सी बार स्टडी किया है कि Protein जो होती है अपनी फोल्डेड स्ट्रक्चर में फोल्डिंग करके स्टेबल होती है। यदि Protein को स्टेबल करना है मतलब Protein फोल्डेड फॉर्म में प्रेजेंट होगी। लीनियर फॉर्म में Protein प्रेजेंट होगी तो स्टेबल नहीं होगी। स्टेबल Protein है मतलब वो अपने फोल्डेड फॉर्म में प्रेजेंट है, टर्शरी स्ट्रक्चर क्वाटरनरी स्ट्रक्चर के फॉर्म में प्रेजेंट है। अब मोटिव्स क्या होते हैं, डोमेन्स क्या होते हैं इस फोल्डेड Protein में? जब Protein फोल्डिंग होती है, जब Protein फोल्डिंग होती है तो supersecondary structures जो होते हैं उसके, वो कहलाते हैं Protein फोल्डिंग के फॉर्मेशन में उसकी मोटिव्स।
यहाँ मोटिव्स पढ़ते जाएंगे और इस साइड आप डोमेन्स, दोनों का कंपैरेटिवली स्टडी करेंगे तो बहुत इजीली समझ पाएगा। मोटिव्स क्या होते हैं? Super secondary structures. Super secondary structures का मतलब क्या होता है? Super secondary structures. Super secondary structures मतलब दो अल्फा हेलिक्स, हमने सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स हमें पता है अल्फा हेलिक्स होती है, बीटा शीट्स होती है, या तो अल्फा हेलिक्स अल्फा हेलिक्स आपस में ज्वाइन हो जाए, ठीक है, फोल्डिंग कर ले, अल्फा हेलिक्स बीटा शीट से, बीटा शीट अल्फा हेलिक्स से, दो अल्फा हेलिक्स बीटा शीट के थ्रू, दो बीटा शीट अल्फा हेलिक्स के थ्रू, दो anti parallel beta sheets parallel के थ्रू, दो anti parallel alpha sheet loop के थ्रू। तो ये सब क्या है आपके, जब secondary structures multiple more than two secondary structures आपस में लूप टर्न के थ्रू जुड़ती जाती हैं तो वो क्या कहलाती है उसकी supersecondary structures. क्या कहलाएगी उसकी थ्री डायमेंशनल फोल्डिंग क्या होगी, ये सब Protein फोल्डिंग की बात है, तो क्या होगी उसकी थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर्स क्या कहलाएगी, supersecondary structures. ठीक है, मोटिव्स के केस में कहा जाता है कि मोटिव्स जो होते हैं वो स्ट्रक्चर में रोल प्ले करते हैं, स्ट्रक्चर फंक्शन होता है मेनली, ये functional नहीं। यदि किसी Protein में कोई मोटिव प्रेजेंट है तो उसका एक ही फंक्शन होगा, वो सेम फंक्शन शो करता है। इसका बेस्ट एग्जांपल हम ऐसे समझ सकते हैं, जब हम DNA का ट्रांसक्रिप्शन देखते हैं, ठीक है, DNA का ट्रांसक्रिप्शन देखने के लिए कुछ ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स आते हैं, ठीक है, वो ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स बाइंड होते हैं DNA के मेजर ग्रूव माइनर ग्रूव हमने देखा है, और वो फिर ट्रांसक्रिप्शन कराते हैं जिससे DNA से mRNA बनता है। ठीक है, DNA से आरएनए बनता है तो ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर चाहिए। वो ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स क्या है आपके लिए, Protein. वो ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स क्या है, हमारी Protein है, और उन प्रोटीन्स में कुछ स्टैंडर्ड supersecondary structures प्रेजेंट होगी जो क्या कहलाती है, मोटिफ। वो supersecondary structures क्या कहलाएगी आपकी, मोटिफ। आई होप आपको क्लियर होगा। सबसे बेस्ट एग्जांपल है क्योंकि हम DNA का ट्रांसक्रिप्शन इलेवेंथ क्लास से पढ़ते आ रहे हैं तो हमें बहुत इजीली समझ में आ जाएगा। वो ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स में जो Protein है ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर, उसमें कुछ पार्ट प्रेजेंट है, Protein में ही एक पार्ट होता है जिसे क्या कहा जाता है, मोटिफ, जो क्या होता है, supersecondary structures होते हैं। ठीक है, वो supersecondary structures, वो मोटिफ जाके कहां से बाइंड हो जाता है, DNA से बाइंड हो जाता है, क्योंकि उसमें DNA बाइंडिंग रीजंस प्रेजेंट होते हैं। DNA के साथ वो बाइंड होना मतलब बॉन्ड का फॉर्मेशन करेगा, DNA के ग्रुप के साथ, DNA के साइड चेन के साथ बॉन्ड का फॉर्मेशन करेगा, और क्या करेगा, उसका ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर ट्रांसक्रिप्शन कराएगा और उससे mRNA RNA की सिंथेसिस होगी। अब ये बात करते हैं इसका, मैम ये कौन सा मोटिफ है जो आपने बताया जो DNA से जाके बाइंड हो जाता है और ट्रांसक्रिप्शन कराता है, ऐसा तो हमने क्यों, आपने बहुत सी बार स्टडी किया है, helixturnhelix, STH। बहुत से DNA बाइंडिंग मोटिव्स होते हैं जिसमें सबसे बेस्ट एग्जांपल जो हम पढ़ते हैं STH, जो क्या है, एक टाइप का मोटिफ है, helixturnhelix। अब helixturnhelix है मतलब हम नाम से समझ सकते हैं ये एक हेलिकल स्ट्रक्चर अल्फा हेलिक्स, ये एक दूसरी हेलिकल स्ट्रक्चर जो टर्न के थ्रू ज्वाइन हो, वो क्या कहलाएगी आपकी helixturnhelix, helixloophelix, zinc finger, leucine zipper, ये सब क्या है आपके पास मोटिव्स है। ये क्या है, ओमेगा लूप्स हो गए आपके पास, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मोटिव्स है जिनका अलग अलग फंक्शंस हैं।
ठीक है, मेन स्ट्रक्चर से जाके बाइंड करना। बट मोटिव के केस में ऐसा है कि यदि ये मोटिव को आप किसी, ये आपके Protein के स्ट्रक्चर्स है, इसमें से मोटिव को निकाल दो, यदि आप मोटिव को निकाल दोगे तो मोटिव इंडिविजुअली स्टेबल नहीं होंगे, इंडिविजुअली स्टेबल नहीं है। जैसे आपने मोटिव को निकाला वो नॉन स्टेबल हो जाएगा, वो स्टेबल नहीं है। मतलब कह सकते हैं मोटिव इंडिविजुअली स्टेबल नहीं होते, नॉन स्टेबल होते हैं, ठीक है। अब डोमेन्स क्या होते हैं मैम? मोटिव्स जैसे डोमेन्स भी तो स्ट्रक्चर्स है, बिल्कुल डोमेन्स मोटिव से ही मिलकर बने होते हैं। डोमेन्स में एक से ज़्यादा मोटिव प्रेजेंट हो सकते हैं, बट डोमेन्स क्या होते हैं? टर्शरी स्ट्रक्चर्स होते हैं। ये सेकेंडरी स्ट्रक्चर, सपोज अगर मोटिव प्रेजेंट है तो motif supersecondary structures है, तो डोमेन्स उसको टर्शरी स्ट्रक्चर्स में कन्वर्ट हो जाता है। वो क्या होता है? टर्शरी स्ट्रक्चर्स। और आपको पता है टर्शरी स्ट्रक्चर का मतलब क्या होता है? टर्शरी स्ट्रक्चर्स मतलब जो Protein है उनमें अमाइनो एसिड है, उसकी साइड चेन और भी बॉन्ड का फॉर्मेशन कर लेगी। अब वो बॉन्ड क्या हो सकते हैं? वो बॉन्ड आपको पता है आयनिक इंटरेक्शन, आयनिक इंटरेक्शन हो सकते हैं, डाइसल्फाइड लिंकेज हो सकती है, वॉन्डरवॉल लिंकेज हो सकती है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो सकती है। वो डिपेंड करता है कि उसकी साइड चेन कैसी है। यदि आयनिक चेंजेस है, पॉजिटिवली नेगेटिवली चार्ज है, तो वो आयनिक इंटरेक्शन के थ्रू फोल्डिंग कर लेगी, ठीक है। हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, यदि एक हाइड्रोजन का डोनर एक्सेप्टर होगा इलेक्ट्रोनेगेटिव ग्रुप, तो हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन कर लेंगी, ठीक है। वॉन्डरवॉल इंटरेक्शंस कर सकती है, डायपोल डायपोल वाला हमने कंसेप्ट देखा था, डायपोल इंड्यूस्ड डायपोल वाला, तो वो वॉन्डरवॉल इंटरेक्शंस के थ्रू जुड़ जाएगी। डिपेंड करता है कि उसकी साइड चेंज के बाद कौन सा ग्रुप प्रेजेंट है। तो डोमेन्स क्या है? डोमेन्स होते मोटिव्स ही है, एक डोमेन में मल्टीपल मोटिव्स प्रेजेंट हो सकते हैं, बट वो डोमेन्स क्या होते हैं? टर्शरी स्ट्रक्चर्स होते हैं, वो फर्दर और फोल्डिंग कर लेते हैं। फोल्डिंग कर लेंगे मतलब उनके बीच में बॉन्ड का फॉर्मेशन हो जाएगा, और वो बॉन्ड कैसा होता है? Ionic interaction, disulphide linkage, van der Waals linkages हो सकते, वो के थ्रू टर्शरी स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन। डोमेन के केस में कहा जाता है यदि किसी Protein में एक से ज्यादा डोमेन्स प्रेजेंट हो सकते हैं, प्रोटीन्स में, किसी Protein में सपोज ये वाला भी डोमेन का पार्ट है, ये भी डोमेन्स का पार्ट है, ये भी डोमेन का पार्ट है, मतलब यहाँ स्टेबल देख लेते हैं, ये डोमेन, ये स्ट्रक्चर, फिर ये डोमेन, एक से ज़्यादा डोमेन्स प्रेजेंट हो सकते हैं किसी भी प्रोटीन्स में, ठीक है, मल्टीपल डोमेन्स प्रेजेंट हो सकते हैं। यदि ये डोमेन सेपरेट आउट कर दिया जाए इस Protein से, तो ये इंडिविजुअली खुद में भी functional होता है, स्टेबल होता है। मतलब डोमेन्स कैसे होते हैं? स्टेबल होते हैं, इंडिविजुअली स्टेबल होते हैं, उनके खुद के कुछ फंक्शंस होते हैं, उन्हें डिग्रेड नहीं कर। मोटिव्स क्या होते हैं? इंडिविजुअली स्टेबल नहीं होते, यदि उन्हें Protein से निकाल दिया जाए तो वो इंडिविजुअली स्टेबल नहीं है, बट डोमेन्स इंडिविजुअली स्टेबल होते हैं। डोमेन्स कैसे होते हैं? इनका खुद का खुद फंक्शंस होता है। मैम अब आपने मोटिव्स का तो एग्जांपल बता दिया हमें, एस टी एच होते हैं, zinc finger, leucine zipper, domain का कोई ऐसा एग्जांपल जो हमने पढ़ा हो? बिल्कुल, आपने बहुत सी बार पढ़ा है डोमेन का एग्जांपल। हमने सेल सिग्नलिंग पढ़ी थी या कहीं पर भी हम अधिकतर यूज करते हैं एंजाइम में, वो उसका डोमेन है, कैल्शियम बाइंडिंग डोमेन है, troponin C calcium binding domain है जो कैल्शियम को बाइंड करता है।
याद हो तो हमें पड़ता है अलग अलग से। S S H two domain, cell signalling में हमने बहुत से डोमेन्स पढ़े हैं जिसको हम बोलते हैं S H two domain, S H three domains, और भी आप ध्यान कर सकते हैं अगर अब आपको सेल सिग्नलिंग याद हो तो। तो SH-2 domain क्या है? SARS homology domain 2, SARS homology domain two, uh, 3, S R C homology domain 3, S R C homology domain 2। Generally उसके फंक्शन के बेसिस पे उसके नाम डिसाइड कर दिए जाते हैं। तो डोमेन्स का खुद का इंडिविजुअल फंक्शन होता है, डोमेन अपडेट होते रहते हैं, इवोल्यूशन के अकॉर्डिंग उनके में चेंजेस होते रहते हैं, इसलिए इनके यूनिक फंक्शन शो करते हैं। डोमेन्स कैसे करते हैं? अपने यूनिक फंक्शन शो करते हैं। उनका फंक्शन कैसा होता है? यूनिक फंक्शन होते हैं। क्यों? क्योंकि उनमें एवोल्यूशन होता रहता है, चेंजेस होते रहते हैं, तो वो अपना एक यूनिक फंक्शन शो करते हैं। मोटिव्स के केस में ऐसा नहीं है, मोटिव में सेम फंक्शन है, पूरी Protein फैमिली में वो कैसा है, सेम फंक्शन शो करेंगे। यदि एच टी एच है, हेलिक्स टर्न हेलिक्स, तो वो DNA में बाइंडिंग मोटिव ही है, ठीक है, वो क्या है, DNA बाइंडिंग मोटिव ही है, सेम फंक्शन शो करेंगे। बट इनमें क्या होता रहता है, एवोल्यूशन होता रहता है, इनके फंक्शन यूनिक फंक्शन शो करते हैं, ये पूरी Protein फैमिली इनके यूनिक फंक्शन होते हैं। अब एक और बात, डोमेन के केस में हमने देखा, डोमेन के केस में सपोज इस डोमेन में म्यूटेशन हो जाए, ये जो डोमेन है मल्टीपल, ये एक हिंज रीजन से कनेक्टेड होते हैं। इस हिंज रीजन में नंबर जिस अमाइनो एसिड का सबसे ज्यादा अमाउंट होता है वो होता है ग्लाइसिन। कौन सा अमाइनो एसिड सबसे ज्यादा प्रेजेंट होता है? ग्लाइसिन। क्यों ग्लाइसिन अमाइनो एसिड प्रेजेंट होता है? हमें पता है क्योंकि ग्लाइसिन की साइड चेन में हाइड्रोजन ग्रुप प्रेजेंट है, वो हाइड्रोजन ग्रुप तो ना आयनिक इंटरेक्शन शो करने में हेल्प कर सकता है, तो फोल्डिंग में हेल्प ही नहीं करेगा, वो फोल्ड ही नहीं होगा, इसलिए वो कैसा होगा, स्ट्रेट फॉर्म में, लीनियर फॉर्म में प्रेजेंट होगा हिंज रीजन के। ये क्योंकि ये फोल्डेड फॉर्म है, टर्शरी स्ट्रक्चर है, बट ये टर्शरी स्ट्रक्चर में रोल प्ले करेगा क्या? नहीं करेगा, क्योंकि हमने देखा था वो तो हेलिक्स को भी, जब हमने अल्फा हेलिक्स पढ़ा था तो ग्लाइसिन ही कैसा था, डीस्टेबलाइज कर देता था अल्फा हेलिक्स को। क्यों? क्योंकि उसकी स्ट्रक्चर बहुत ही फ्लेक्सिबल होती है, ठीक है। तो हिंज रीजन किसे, दो डोमेन्स एक दूसरे से हिंज रीजन के थ्रू, और हिंज, हिंज रीजन में ग्लाइसिन अमाइनो एसिड सबसे ज्यादा प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब यदि एक डोमेन में म्यूटेशन हो जाए तो क्या पूरी की पूरी Protein ही म्यूटेटेड हो जाएगी? नहीं, हमने पढ़ा था हर डोमेन में अपना इंडिविजुअल फंक्शन होता है, हर डोमेन मल्टीपल अलग-अलग फंक्शन के हो सकते हैं। एक ही Protein में हो सकता है ये domain SH-2 domain हो, ये SH-3 domain हो, ये डिफरेंट डिफरेंट डोमेन्स प्रेजेंट हो सकते हैं एक ही प्रोटीन्स में, ठीक है। हमने अधिकतर देखा था। तो ये यदि SH-2 domain है, यदि याद हो तो आपको Protein के स्ट्रक्चर्स जब आप अगर सेल सिग्नलिंग स्टडी करेंगे अच्छे से, तो अब आप देखना वहां पर एक ही Protein में अलग-अलग डोमेन्स भी प्रेजेंट थे, ठीक है। तो यदि इस डोमेन में म्यूटेशन हो गया है तो क्या पूरी Protein ही म्यूटेटेड हो जाएगी? नहीं, यदि इस डोमेन में म्यूटेशन हो गया तो केवल इसको हटा दीजिए, बाकी दो अदर डोमेन्स क्या हैं वो अपने फंक्शन शो करेंगे। इस डोमेन के म्यूटेशन के कारण इन दोनों पे कोई भी असर नहीं होगा। तो मोटिव्स क्या हैं? मोटिव्स डोमेन जो है वो मोटिव से ही मिलकर बना है। एक डोमेन में मल्टीपल मोटिव्स हो सकते हैं क्योंकि डोमेन तो टर्शरी स्ट्रक्चर्स है और मोटिव क्या है, supersecondary structures है, थ्री डायमेंशनली supersecondary structures है।
ये secondary structure further more folded हो जाएगी और टर्शियरी स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन कर लेगी, तो वो क्या कहलाएंगे, domain. But domain more functional part है। डोमेन क्या है, functional है, स्टेबल है, इंडिविजुअली स्टेबल है। यदि एक में म्यूटेशन हो जाए तो दूसरे को कोई फर्क नहीं पड़ता है। बट ये आपके मोटिव्स क्या है, मोटिव्स नॉन स्टेबल है, यदि उन्हें निकाल दिया जाए प्रोटीन के स्ट्रक्चर में, चलेंगे प्रोटीन के साथ साथ ही, प्रोटीन के स्ट्रक्चर के साथ साथ ही, लेकिन यदि इन्हें रिमूव कर दिया जाए तो ये नॉन स्टेबल है। ठीक है, तो हर एक मोटिव का अपना फंक्शन है, हर एक डोमेन्स का क्या फंक्शन है, कैसे है, आई होप आपको इस वीडियो के थ्रू बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। यदि ये वीडियो आपके स्टडी के लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। Thank you.